Hello everyone, so welcome back. और आप लोग थंबनेल और डिस्क्रिप्शन में टाइटल देख के समझ ही गए होंगे कि ये वीडियो किस टॉपिक पर होने वाली है। तो इस वीडियो से हम ऑफिशियली Penetration testing की जर्नी स्टार्ट करने वाले हैं। एंड now अगर आप इंटरमीडिएट हैं या फिर आप एडवांस हैं या फिर अगर आप कंप्लीटली बिगिनर हैं, आपको इस फील्ड की कोई नॉलेज नहीं है, तब भी आपको इस वीडियो को एंड तक देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं इस तरह से पढ़ाने वाला हूं कि जो बेसिक का दिमाग होता है वो भी सीख जाए, जो इंटरमीडिएट है उनको भी एडवांस होने का मौका मिले और जो एडवांस है उनको भी अपनी जो स्किल है उसको शार्प करने का मौका मिले। और इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा कि आगे आने वाली वीडियोस को आपको देखना है या फिर नहीं, क्योंकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाली है और इसमें हम बहुत सारी चीजों के बारे में जानने वाले हैं। जो चीजें मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा वो आपको लग सकती है शायद ये मुझे पहले से ही पता है, लेकिन जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो आप तो आप एक्सपीरियंस कर सकेंगे कि कैसे आपके जो दिमाग के बंद दरवाजे हैं वो खुलेंगे, उसके बाद कैसे आपको इस टॉपिक के बारे में बहुत सारी नॉलेज होने वाली है। और जो भैया बिगिनर्स हैं उनको घबराना नहीं है, आपको जो डाउट्स आते हैं वो हमारे कम्युनिटी में पूछ सकते हैं, वहां पर आपके सारे डाउट्स सॉल्व किए जाएंगे। Now we are going to learn information gathering. आप इसको देखकर ही जान सकते हैं कि आखिर ये क्या चीज है। Information gathering का मतलब होता है किसी भी एक पार्टिकुलर टॉपिक के बारे में सारी जानकारियां कलेक्ट करना। और यहाँ पर हम अपनी जर्नी को एक पैटर्न में फॉलो करने वाले हैं जो कि हमारे लिए इंडस्ट्रियल पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि आप कोई अपनी सर्टिफिकेशन लेकर या फिर आप कोई एग्जाम पास करके किसी कंपनी में जा रहे हैं अपनी जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए और वहां पर आपको पेन टेस्टिंग करने को दिया जाता है, तो आप इसी पैटर्न को फॉलो करके अपना वर्क परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि सभी पेन टेस्टिंग में सबसे पहला स्टेप होता है Information gathering. और आज हम इसी के बारे में डीप में जानने वाले हैं। और इस ट्रेनिंग की मदद से आप अपने स्किल को और डेवलप कर सकते हैं और अपने जो भी Penetration testing की वर्क है उसको परफॉर्म कर सकते हैं। ये आगे आने वाली आपकी जो प्रैक्टिकल वर्क्स है उसमें बहुत मदद करने वाली है। तो Information gathering करने के लिए आपको बहुत सारी चीजें सीखनी पड़ती है, तो मैं आपको उन सब के बारे में सिखाऊं उससे पहले मैं आप सबके साथ एक पेन टेस्टिंग स्टोरी शेयर करना चाहता हूं, जिसमें मैं आपको सुनाने वाला हूं एक real world penetration testing story. और इस स्टोरी की मदद से मैं आपकी जो Penetration testing है उसकी जर्नी को स्टार्ट करने वाला हूं। तो मैं इस चीज को इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जो Penetration testing की जर्नी है उसमें सबसे पहला स्टेप जो होता है Information gathering, वो मोस्ट पावरफुल स्टेप होता है, जहां पर आप अपने 40% हैकिंग को परफॉर्म करते हैं। इसीलिए इस स्टेप को अच्छे से समझना बहुत जरूरी है। और जो न्यू बाइज होते हैं वो सोचते हैं कि Penetration testing बहुत ही ईजी है, इसको हम कहीं से भी सीख सकते हैं, तो वो सब इसको हल्के में लेते हैं, जिसकी वजह से वो अपने Penetration testing की जर्नी को अच्छे से कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। और अब हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने इस स्टोरी को, जहां पर हम सबसे पहले स्टार्ट करने वाले हैं Passive recon से। तो आप यहाँ पर कंफ्यूज मत होइए, यहाँ पर मैं आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ, यहाँ पर हम स्टोरी ही जान रहे हैं। तो इस स्टोरी की स्टार्टिंग पार्ट में हमें Passive recon करना होता है और आप आगे देखोगे ये स्टोरी बिल्डअप होगी।
नाउ जो बिगिनर है उनको मैं फटाफट बता देता हूँ। Passive recon का मतलब होता है किसी भी टारगेट के बारे में सभी इन्फॉर्मेशन निकालना बिना उसको टच किए, और जो टारगेट है उसके बारे में हम इंटरनेट से सभी इन्फॉर्मेशन निकालते हैं और वहां से सभी रिसर्च करते हैं। यहाँ पर हमारी स्टोरी स्टार्ट होती है Passive recon से, जहां पर एक कंपनी है neat roots डॉट कॉम, वहां पर हमें Penetration testing परफॉर्म करना होता है। तो वहां पर हम सबसे पहले इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए Passive recon का यूज करते हैं और उसके अंदर हमने जो जो स्टेप फॉलो किए वो आप ध्यान से देखिएगा। ठीक है, ये रियल लाइफ इंसिडेंट है और रियल में भी यही स्टेप फॉलो होती है, इसलिए आप इसको ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने आईपी एड्रेस को एग्जामिन किया। जो neat roots डॉट कॉम ने हमें अपना डोमेन नेम दिया था उसके ऊपर पहले हमने उसकी आईपी एड्रेस को एग्जामिन किया, जहां पर हमने एनमैप या फिर एमास और इन सारे tools का यूज किया। उसके बाद हमने क्या किया, उसका जो आईपी हुइज रिकॉर्ड था उसको एग्जामिन किया। आप यहाँ पर कंफ्यूज होंगे कि आखिर ये हुइज रिकॉर्ड है क्या, तो इसके बारे में भी हम आगे प्रैक्टिकल में जानने वाले हैं। हुइज रिकॉर्ड किसी भी वेबसाइट्स की सारी डिटेल्स निकाल देती है, एक तरह से समझ लो उसकी पूरी कुंडली निकाल के आपको दे देती है। उसके बाद हमने चेक किया कि उसी आईपी एड्रेस से और भी वेबसाइट्स हैं या नहीं है, और वहां पर हमें जो भी इंफॉर्मेशन मिली उसको हमने गैदर कर लिया। उसके बाद हमने उस वेबसाइट की सारी हिस्ट्री चेक की, उसके सब डोमेन्स चेक किए, उसके बारे में सब कुछ पता लगाया। उसके बाद हमने क्या किया, उस वेबसाइट के अंदर जो भी ईमेल एड्रेस थी उसको हमने ओपन सोर्स से कलेक्ट कर लिया। उसके बाद हमने गूगल कैक्ट पेज से उसको रिव्यू किया, जहां पर हमें बहुत ही सेंसिटिव इंफॉर्मेशन मिली उस वेबसाइट्स के बारे में। उसके बाद हमने क्या किया, गूगल एनालिटिक्स की मदद से उसी वेबसाइट की नेम का यूज करके हमने उसके बारे में पता लगाया कि वहां पर उस नेम से और भी कोई वेबसाइट है या नहीं है। उसके बाद हमने क्या किया, जो भी वहां पर एम्प्लॉय काम करते थे उन सभी एम्प्लॉयज के जितने भी हमें सोशल मीडिया अकाउंट्स मिल सके हमने सबको कलेक्ट किया, जैसे कि लिंक्डइन या फिर फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम। उसके बाद हमने क्या किया, सर्च इंजन की मदद से जो भी स्टैटिक फाइल थी उस वेबसाइट की उसको हमने कलेक्ट किया और उसके बाद उसको हमने मेटा डेटा में यूज करके उसके बारे में और भी सेंसिटिव सभी चीजें निकाल लिए। उसके बाद हमने जो भी ईमेल आईडी लीक्ड थे उनके बारे में सभी इंफॉर्मेशन गैदर किया और उसके बाद हमें ऑलमोस्ट 50% सभी इंफॉर्मेशन मिल चुकी थी, जिसकी मदद से हम आगे एक्सप्लॉइट कर सकते थे। और इसी तरह से हमारा जो Passive recon था वो कंप्लीट हो गया। उसके बाद हमने क्या किया, अपना Active Recon स्टार्ट कर दिया। और अब मैं आपको बता दूं कि Active Recon क्या है। Active Recon एक तरह की टेक्निक है जिसमें आप वेबसाइट के ऊपर स्कैनिंग और उसके ऊपर अटैक करके उसके बारे में डिटेल्स निकाल सकते हैं। तो इस केस में भी हमने वही किया, हमने स्टार्टिंग में जो उसके सब डोमेन्स थे उसके बारे में रिसर्च किया, जिसमें हमने सभी वेब यूआरएल्स को स्कैन किया। उसके बाद हमें जो भी इंफॉर्मेशन मिली उसको हमने नोट डाउन कर लिया। उसके बाद हमने क्या किया कि उसके जितने भी सब डोमेन्स थे एमास और वेबैक यूआरएल, इन सब का यूज करके, इन सभी tools का यूज करके उसके सारे सब डोमेन्स के बारे में हमने सभी डिटेल इंफॉर्मेशन निकाल ली। उसके बाद हमने क्या किया कि उसके जो जावा स्क्रिप्ट कोड थे उसको एग्जामिन किया, उससे रिलेटेड हमें जो भी चीजें मिली उसको हमने नोट डाउन कर लिया। उसके बाद हमने उसके टीसीपी पोर्ट्स को स्कैन किया और यूडीपी पोर्ट्स को भी स्कैन किया और बहुत सारी चीजें हमने स्कैन किए, बट स्टोरी के लिए इतना ही। उसके बाद हमारे पास बहुत सारे इंफॉर्मेशन हो चुके थे। तो Information gathering के स्टेप में आप जो भी इंफॉर्मेशन निकाल रहे हैं उसको एक जगह पर नोट डाउन कर लें, क्योंकि आगे जाके आपको उस चीज़ की बहुत ज़रूरत पड़ने वाली होती है। तो अब जान लेते हैं आखिर जो इन्फॉर्मेशन हमने निकाला था neat roots डॉट कॉम के ऊपर से, उसको हम कैसे यूज करने वाले हैं। तो उन सारे इन्फॉर्मेशन की मदद से हमें क्या पता चला कि उस वेबसाइट के ऊपर आरडीपी एक्सेसिबल है। आरडीपी का मतलब होता है रिमोट डेस्कटॉप। जैसे कि मान लो आप यहाँ पर इंडिया में हो और आपके मामा जी या फिर फूफा जी यूएसए में है, तो वहाँ पर उनका कोई सिस्टम कुछ गड़बड़ हो जाता है तो उसको फिक्स करने के लिए आप आरडीपी का यूज कर सकते हैं, रिमोट डेस्कटॉप। आप यहाँ पर बैठे बैठे उनके डेस्कटॉप को मॉनिटर कर सकते हैं और वहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें ये बहुत ही बड़ी बग मिली जहाँ पर आरडीपी उनका एक्सेसिबल था, जिसको हमने पोर्ट स्कैनिंग के टाइम पर निकाला था। उसके बाद हमें क्या पता कि इस वेबसाइट पर कुछ सालों पहले पार्टनर सेक्शन था, यहाँ पर पार्टनर भी थे, जिसको हमने वेब आर्चिव से पता लगाया, जो कि नॉर्मल वेबसाइट में नहीं देखने को मिलती। उसके बाद हमें एक इंटरेस्टिंग चीज देखने को मिली कि जो एम्प्लॉय थे उनके पास जो जीमेल था वो एक सेम पैटर्न फॉलो कर रहा था। जैसे कि जो भी कंपनीज होते हैं वो अपने एम्प्लॉयज को कोई ना कोई एक जीमेल देते हैं जिसकी मदद से वो वर्क कर सकें। तो वहां पर जो जीमेल आईडी थी वो एक पैटर्न फॉलो कर रही थी, जहां पर company name plus first name plus last name at the rate Gmail dot com थी। जैसे कि मान लो neat roots Anil Yadav at the rate Gmail dot com, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, जिसकी मदद से हमें बहुत सारी चीजें पता चली। जैसे कि उस पैटर्न की मदद से हमें सभी एम्प्लॉय की जीमेल आईडी मिल चुकी थी। उसके बाद हमें क्या पता चला, वहां पर बहुत सारे लीक्ड पासवर्ड थे, जिसकी मदद से हमने कई सारे जीमेल की एक्सेस ले ली और उसी जीमेल की एक्सेस की मदद से हमें वहां पर पासवर्ड्स मिले थे, जो कि हमने आरडीपी पर यूज करके उसको एक्सेस लिया था। तो इस तरह से हमने क्या किया कि पहले हमने उनके सारे आईडीज निकाले, उसके बाद हमने सभी एम्प्लॉयज के नेम निकाले, उसके बाद जो हमें लीक्ड पासवर्ड मिले थे उसकी मदद से उनके जीमेल आईडी का एक्सेस लिया, उसके बाद हमें उनके जीमेल आईडी के अंदर आरडीपी एक्सेस का पासवर्ड मिल गया, जिसकी मदद से हमने उनका आरडीपी एक्सेस ले लिया। सो गाइस ये था स्टोरी, और आप इसको एक स्टोरी की तरह ना लेकर एक्चुअल Penetration testing के स्टेप की तरह लीजिए। यहाँ पर हमने जो भी स्टेप बताए हैं वो हमने एक्चुअल में भी किया है और वो रियल वर्ल्ड में भी फॉलो होता है Penetration testing के टाइम पर। तो आगे हम गूगल डॉकिंग के बारे में जानने वाले हैं। सो गाइस अगली वीडियो में हम गूगल डॉक के बारे में बहुत ही डीप में जानेंगे। Till then stay safe, stay secure, thank you.